गाइस कुछ दिनों पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि हमें एक बेस्ट लैपटॉप सजेस्ट करो अंडर फिफ्टी थाउजेंड और वो स्पेसिफिक ब्रांड का ही होना चाहिए, यानी एचपी का होना चाहिए या फिर गाइस डेल का होना चाहिए। तो ये वीडियो में हम गाइस बेस्ट लैपटॉप कवर करेंगे, सारे बेस्ट ब्रांड की ओर से आ रहे हैं। At the same time guys चारों जो लैपटॉप है सारे राइजन का प्रोसेसर फीचर करते हैं। लिस्ट का पहला लैपटॉप ही काफ़ी दमदार है और इसे लॉन्च होकर ऑलमोस्ट दो तीन महीने ही हुए इंडिया में, और लिस्ट के जो आगे के लैपटॉप्स है वो भी काफ़ी दमदार है। सो वीडियो में एंड तक बने रहना अगर आपको एक बेस्ट लैपटॉप खरीदना है। वैसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलते हैं पहले लैपटॉप की ओर। गाइस काफ़ी पावरफुल लैपटॉप है ये, इसका नाम है Acer Aspire 3। गाइस यहाँ पर जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है वो लेटेस्ट है, Ryzen five seven five two zero U series का प्रोसेसर यूज़ किया गया है। वैसे ये चार कोर आठ थ्रेड फीचर करता है और ये बेस वेरिएंट है, अभी बहुत सारे प्रोसेसर्स आना बाकी है गाइस Ryzen सेवन थाउजेंड सीरीज़ में। ये जो प्रोसेसर है स्पेसिफिक, ये Ryzen five five double zero U है, उससे थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देता है सिंगल कोर परफॉर्मेंस में। मल्टी कोर ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट ही है। एट द सेम टाइम बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो अपग्रेडेड देखने मिलती है, जैसे गाइस आठ जी बी का रैम दिया गया है but D D R five RAM है, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाला। यूजुअली गाइस हमें थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाला D D R four RAM देखने मिल रहा था अब तक। सो इसकी जो स्पीड है वो ऑलमोस्ट डबल है। सो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो भी स्मूथ हो जाती है। पाँच सौ बारह जी बी की जो एस एस डी यूज़ की गई है वो भी जेन फोर एस एस डी है। सो ये भी लेटेस्ट है, इसे आप अपग्रेड कर सकते हो, बट जो रैम है आठ जी बी का उसे आप अपग्रेड नहीं कर सकते। सोल्डेड रैम दिया गया है बट ड्यूअल चैनल रैम है। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ है, यहाँ पर आई पी एस पैनल नहीं देखने मिल रहा। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का कॉम्फी व्यू डिस्प्ले दिया गया है जो कि एसर प्रोवाइड करता है अपने लैपटॉप्स में। वैसे गाइस अच्छे क्वालिटी का पैनल यूज़ किया गया है बट आईपीएस पैनल नहीं है, इतनी बात है। इस लैपटॉप का जो बैटरी बैकअप है वो भी काफ़ी अच्छा है, फोर टू फाइव आवर्स ये लास्ट करता है। अब एक और चीज़ है जो सेवन थाउजेंड सीरीज़ के साथ काफ़ी अच्छी आ रही है, वो है guys integrated graphics. A M D Radeon के अपडेटेड ग्राफिक्स देखने मिल रहा है, ये काफ़ी अच्छे है as compare to previous G P U जो A M D Radeon provide कर रहा था। यहाँ पर ऑफिस थ्री सिक्सटी फाइव का सब्सक्रिप्शन आपको देखने मिल जाता है। परफेक्ट लैपटॉप है, forty six forty seven thousand के प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से जस्टिफाई कर रहा है, बट आप अगर थोड़ा रुक जाओ तो शायद ये लैपटॉप आपको अंडर फोर्टी फाइव थाउजेंड देखने मिल सकता है। अभी के लिए जो सबसे बेस्ट सेलिंग लैपटॉप है वो है Asus vivobook 16X। यहाँ पर जो प्रोसेसर देखने मिलता है वो बाकी अल्ट्रा बुक से थोड़ा सा अलग है, यानी बाकी लैपटॉप्स में हमें पी सीरीज़ के या फिर यू सीरीज़ के प्रोसेसर देखने मिलते हैं, पर ये लैपटॉप में हमें एच सीरीज़ का प्रोसेसर दिया गया है, Ryzen five five six double zero H, छः कोर बारह थ्रेड ये फीचर करता है और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी कमाल की है। आप अगर एक स्टूडेंट हो, आपको कोडिंग करनी है या फिर वीडियो एडिटिंग करनी है, फोटोशॉप जैसे हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, तो ये लैपटॉप एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है क्योंकि प्रोसेसर अच्छा है तो गाइस मल्टीटास्किंग वगैरह भी आसानी से हो सकती है।
At the same time integrated graphics देखने मिलता है। डिस्प्ले इस लैपटॉप का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है as compare to other laptops. यहाँ पर जो पैनल यूज़ किया गया है अगेन वो आईपीएस नहीं है बट WXGA panel है, अच्छा पैनल है। इसके कलर्स वगैरह वो काफ़ी ज़्यादा पंची दिखता है। यहाँ पर आठ जी बी रैम देखने मिलता है, forty six forty seven thousand के प्राइस पॉइंट के हिसाब से आठ जी बी रैम जस्टिफाई करता है और इसे आप एक्सपांड भी कर सकते हो सोलह जी बी तक। एट द सेम टाइम आपको अगर सिक्सटीन जी बी वेरिएंट खरीदना है तो गाइस फिफ्टी टू थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। बट गाइस आप ये खरीद सकते हो एट जी बी वेरिएंट और रैम आप बाद में चाहिए तो अपग्रेड कर सकते हो। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी अगेन ये भी अपग्रेडेबल है। और गाइस एक चीज़ याद रखना, ये लैपटॉप की जो स्क्रीन है वो सिक्सटीन इंचेस की है, सो बड़ी स्क्रीन देखने मिल रही है। सो आप अगर क्रिएटिव प्रोफेशन में है तो ये प्लस पॉइंट बन जाता है। और इस लैपटॉप का जो वेट है वो वन पॉइंट एट के जी है। बैटरी यहाँ पर फाइव टू सिक्स आवर्स आराम से लास्ट करती है। डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, मोस्ट सेलिंग लैपटॉप है जैसे हमने कहा था। अब जिनका भी बजट गाइस फिफ्टी थाउजेंड से थोड़ा एक्सीड हो सकता है उनके लिए दो लैपटॉप बताना चाहूँगा। फिफ्टी टू थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। बट गाइस जो भी एक्स्ट्रा पैसे आप स्पेंड कर रहे हो वो काफ़ी वर्थ होंगे क्योंकि प्रीमियम ग्रेड लैपटॉप है ये। ये जो लैपटॉप है इसका नाम है Hp Pavilion fourteen fourteen inches का कॉम्पैक्ट लैपटॉप है और जो प्रोसेसर देखने मिलता है वो Ryzen five five six two five U है। सो आप अगर five six double zero H से कंपेयर करो तो ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट परफॉर्मेंस ये डिलीवर करता है, but five six double zero H थोड़ा सा पुराना है बट पावरफुल प्रोसेसर है और ये जो प्रोसेसर है ये हाल ही में ही लॉन्च हुआ है, सो ये लेटेस्ट प्रोसेसर है। अब ये पवेलियन सीरीज गाइस आपको पता ही है प्रीमियम सीरीज में आती है। सो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी अच्छी देखने मिल जाती है, बैकलिट कीबोर्ड देखने मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर जैसी सारी चीज़ें प्रेजेंट है, बिल्ट इन एलेक्सा सपोर्ट देखने मिलता है। एट द सेम टाइम यहाँ पर जो डिस्प्ले यूज़ किया गया है ये परफेक्ट आईपीएस पैनल है। सो जो व्यूइंग एंगल्स है उसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं नजर आएगी और जो कलर्स वगैरह वो भी काफ़ी उभर के आते हैं। हालांकि यहाँ पर जो पैनल यूज़ किया गया है वो एंटी ग्लेयर पैनल नहीं है, रिफ्लेक्टिव पैनल है। बाकी सारी चीज़ें इस लैपटॉप में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये जो प्रोसेसर है छः कोर बारह थ्रेड फीचर करता है। At the same time integrated graphics देखने मिलता है। आठ जी बी वेरिएंट है, इसे आप अपग्रेड कर सकते हो सोलह जी बी तक। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, इसे अगेन आप अपग्रेड कर सकते हो। ए एम डी रेडॉन के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने मिलता है और M S office twenty twenty one का सब्सक्रिप्शन आपको लाइफ टाइम देखने मिलता है। अब गाइस इस लैपटॉप में जो सबसे अच्छी चीज़ है वो है इसकी बैटरी। कंपनी तो क्लेम करती है ऑलमोस्ट सेवन आवर्स तक का बैटरी बैकअप ये प्रोवाइड करेगा, but guys real life usage में फाइव टू सिक्स आवर्स ये आराम से लास्ट कर सकता है। अब गाइस एक चीज़ याद रखना, ये लैपटॉप में आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है डिस्प्ले में या फिर कोई भी बैकलिट कीबोर्ड एब्सेंट है, ऐसे कोई भी नहीं चीज़। सो डेफिनेटली इसे कंसिडर कर सकते हो और आपको अगर एचपी का ही लैपटॉप खरीदना है तो ये वो लैपटॉप हो सकता है। अब जिन्हें भी 15 इंचेस का लैपटॉप खरीदना है, प्रोसेसर भी अच्छा चाहिए तो वो खरीद सकते हैं Dell Inspiron 3525। Guys यहाँ पर भी Ryzen five five six two five U series का प्रोसेसर दिया गया है और इस लैपटॉप की जो खासियत है वो है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्टनिंग रिफ्रेश रेट। गाइस बाकी सारे लैपटॉप्स में आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है, सो ये यहाँ पर प्लस पॉइंट है। और बाकी सारी जो चीज़ है वो भी काफ़ी अच्छी है। आठ जी बी का रैम दिया गया, D D R रैम, इसे आप अपग्रेड कर सकते हो सोलह जी बी तक। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, अगेन इसे भी अपग्रेड कर सकते हो। और M S office twenty twenty one का सब्सक्रिप्शन आपको लाइफ टाइम देखने मिलता है। अब एक चीज़ याद रखना, ये लैपटॉप अगर आपको खरीदना है तो यहाँ पर जो डिस्प्ले यूज़ किया गया है डेल की ओर से वो डब्ल्यू वी ए पैनल है। और यूजुअली गाइस बहुत सारे लैपटॉप्स में डेल वी ए पैनल यूज़ करती है। टू फिफ्टी निट्स इसकी पीक ब्राइटनेस है और गाइस इस लैपटॉप का जो वेट है वन पॉइंट सिक्स के जी है। परफेक्ट लैपटॉप है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पे आपको अगर ये देखने मिले तो खरीद सकते हो। गाइस प्रोसेसर अच्छा है और एक ट्रस्टेड ब्रांड से आ रहा है, सो फिफ्टी फाइव थाउजेंड का प्राइस पॉइंट ये जस्टिफाई करता है। अब जिन्हें भी गाइस फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड गेमिंग लैपटॉप खरीदना है तो वो खरीद सकते हैं Lenovo ideapad gaming 3। Guys यहाँ पर processor again Ryzen five five six double zero H दिया गया है, अच्छा प्रोसेसर है। प्लस यहाँ पर जी पी यू देखने मिलता है जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी। अब जिन्हें भी गाइस क्रिएटिव वर्क करना है, एडिटिंग करनी है, फोटोशॉप यूज़ करना है, ऑटो कैड जैसे सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, या फिर गाइस कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर रन करना है, कोडिंग करनी है, तो ये लैपटॉप परफेक्ट है। प्लस आप कैजुअल गेमिंग भी कर सकते हो। Overall guys performance oriented laptop है और इस लैपटॉप में जो डिस्प्ले यूज़ किया गया है वो भी काफ़ी अच्छा है। आई पी एस पैनल है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का, फुल एच डी रेजोल्यूशन है और गाइस यहाँ पर टू फिफ्टी निट्स इसकी पीक ब्राइटनेस है। प्लस यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड है, आठ जी बी रैम दिया गया है, इसे आप अपग्रेड कर सकते हो सोलह जी बी तक। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, इसे अगेन आप अपग्रेड कर सकते हो। और गाइस इस लैपटॉप में जो बैटरी बैकअप है वो थ्री टू फोर आवर्स का आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। गेमिंग लैपटॉप्स यूजुअली चार घंटे के ऊपर बैटरी बैकअप नहीं प्रोवाइड करते। आप अगर कैजुअल यूज़ करो तो शायद आपको चार घंटे के ऊपर बैटरी बैकअप मिल सकता है। अब गाइस ये थे कुछ लैपटॉप्स जो राइजन प्रोसेसर के साथ आ रहे हैं और फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड अवेलेबल है। सो ये सारे लैपटॉप्स में अगर कोई कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। वैसे गाइस आपको अगर ये कंफ्यूजन है कि लैपटॉप ऑनलाइन खरीदे या फिर ऑफलाइन, तो ये वीडियो एक बार ज़रूर से चेकआउट करना।